Everyone, welcome back to my channel. शिक्षा विभाग में होगी बम्पर बहाली, शिक्षकों का बढ़ेगा वेतन। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की है कि शिक्षा विभाग में बड़े पैमाने पर शिक्षकों और अन्य पदों पर बहाली होगी। इसकी तैयारी जो है चल रही है। शिक्षकों से अपील है कि पूरे मन से बच्चों को पढ़ाएँ। आप लोगों का आगे भी समय समय पर वेतन जो है राज्य सरकार बढ़ाएगी। मुख्यमंत्री शनिवार को उच्च माध्यमिक विद्यालय के तीन सौ उनहत्तर प्राध्यापक, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों के सैंतीस व्याख्याता, पटना विश्वविद्यालय एवं मौलाना मजरुल हक विश्वविद्यालय के सत्रह सहायक प्राध्यापक एवं राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय के एक सौ उनचालीस सहायक प्राध्यापकों के नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम में यह बात जो है वो कही है। और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा है कि राज्य में महागठबंधन की सरकार राज्य के विकास और युवाओं, गरीबों के उत्थान के लिए दिन रात काम कर रही है। महागठबंधन सरकार अपना हर वादा पूरा करेगी, इसके लिए धैर्य रखें। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में हर एक काम किया जा रहा है। कहा कि केंद्र सरकार से हम लोगों की मांग रही है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, विशेष पैकेज मिले, इस पर कोई विचार नहीं किया जा रहा। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल किया कि वर्ष 2022 तक किसानों की आमदनी दोगुनी करने की घोषणा का क्या हुआ, बताएँ। हर साल दो करोड़ की नौकरी देने का ऐलान करने वाली केंद्र आठ सालों से कितने को नौकरी दिया, बताएँ। कहा कि पिछड़ा और गरीब राज्य होने के बावजूद बिहार सरकार युवाओं को बड़ी संख्या में सरकारी नौकरी और रोजगार के साधन मुहैया करा रही है। यह भी कहा कि इतिहास को बदलने की कोशिश केंद्र द्वारा की जा रही है, जिसे हम लोग कभी नहीं होने देंगे। मौके पर वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी, शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर, मंत्री सुमित कुमार सिंह, मुख्य सचिव अमीर सुबहानी और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने अपनी बात कही है। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की है कि शिक्षा विभाग में बम्पर बहाली होगी, साथ ही शिक्षक अच्छा काम करे, शिक्षकों का वेतन भी बढ़ेगा। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगी फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।